Hi friends, welcome back to my youtube channel Tirdiya classes. तो दोस्तों आज अपने पढ़ने वाले हैं care and management of dairy animals, यानी कि न्यू बॉर्न काफ से लेके आपकी जो pregnant जो काव है या जो milch animals है उन सब का मतलब कैसे management किया जाता है वो अपने इस लेक्चर में आज पढ़ने वाले हैं। ठीक है, पहले अपने पढ़ेंगे जो आपका जो calf होता है, calf किसको बोलते हैं, जो जन्म से लेके 6 month तक अपने उसको calf बोलते हैं। ठीक है, तो जो न्यू बॉर्न calf होता है उसका कैसे management करते हैं, जन्म के टाइम कैसे management करते हैं और जन्म के बाद में उसका 6 महीने तक कैसे management या उसकी कैसे केयर करते हैं। ठीक है, उसके बाद में 6 महीने से लेके जब वो फर्स्ट काविंग वाला जो पीरियड होता है उसको अपने heifer बोलते हैं, तो heifer का कैसे management और केयर करते हैं तो वो अपने डिटेल से पढ़ेंगे। उसके बाद में अपने heifer के बाद में जब वो, अ, फर्स्ट बार मतलब कि जो, अ, प्यूबर्टी आ जाती है और उस टाइम जो कंसेप्शन होता है उसके बाद में वो मतलब pregnant होती है, उसके में, उसके बाद में मतलब जो pregnant जो काव है उसका कैसे management करेंगे वो भी डिटेल से पढ़ेंगे। और pregnant के बाद में जब बच्चे को जन्म देती है उसके बाद में वो milch काव बन जाती है, तो दूध देने वाली काव जिसको बोलते हैं, तो milch काव का अपने कैसे management करेंगे, उनकी कैसे देखभाल करेंगे, उसके लिए क्या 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 मतलब राशन वगैरह होता है, तो वो सब अपने इस लेक्चर में डिटेल से पढ़ने वाले हैं। ठीक है, वैसे तो देखो दोस्तों ये अगर लेक्चर वैसे आपको लगेगा कि ये थ्योरी टाइप है, लेकिन अपने इस को पूरा पढ़ेंगे, ठीक है, तो इसमें से ही आपके क्वेश्चन निकल के आएंगे। ठीक है, तो चाहे आप कोई कंपटीशन की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो फिर भी लेक्चर ही आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा, या फिर आप कोई एग्ज़ाम वैसे ही मान लें कि कॉलेज में एग्ज़ाम कोई भी दे रहे हो उसमें उसके लिए तैयारी कर रहे हो तो वो भी उसके लिए भी आपका ये अगर थ्योरी थ्योरेटिकल देखो तो भी आपके लिए लेक्चर काम में आएगा। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है गोविंद tirdiya और आप देख रहे हैं हमारा youtube channel tirdiya classes। तो सबसे पहले आपका जो calf होता है न्यू बॉर्न, उसकी कैसे care and management करेंगे वो देख लेते हैं। देखो, we must give good feeding and management for the calf so that they can grow fast. अगर आप, आप जो calf होता है न्यू बॉर्न उसको गुड फीडिंग या उसका अच्छा management करेंगे तो वो उसकी ग्रोथ रेट है वो फास्ट होएगी। ठीक है, the feeding and care of the calf begins before its birth. कहने का मतलब है कि उसके जन्म से पहले ही, यानी कि जब, अ, जो काव, calf होता है, जो काव के पेट में होता है, जन्म से पहले ही उसकी फीडिंग या उसका केयर अपने स्टार्ट कर देते हैं। वो कैसे कर देते हैं, यानी कि the dam should be dry 2 month before calving and should, should be fed well. इसका मतलब है कि जो आपकी डैम का मतलब है कि जो आपकी एडल्ट फीमेल होती है, ये सारे जो terminology है ये मैंने आपको पढ़ा रखी है, तो इसलिए ये बार बार अभी आएगी, तो इसलिए आप पहला लेक्चर इसको आराम से देख लेना जब मैंने पढ़ाया था। ठीक है, तो डैम एडल्ट फीमेल को बोलते हैं, तो उसको क्या करते हैं, काविंग, यानी काविंग बोलते हैं बच्चा देने की जो, अ, एक्ट ऑफ गिविंग बर्थ, बच्चा देने की जो प्रोसेस होती है उसको अपने काविंग बोलते हैं।
तो काविंग से दो मंथ पहले अपने ड्राई रखते हैं, कहने का मतलब उसका जो दूध होता है वो अपने नहीं निकालते, दूध निकालना बंद कर देते हैं, उसको बोलते हैं दो मंथ, साठ दिन का ड्राई पीरियड होता है, मिनिमम पैंतालीस से साठ दिन का ड्राई पीरियड रखना चाहिए अपने को। तो काविंग्स के पहले जब अपन दो मंथ ड्राई रखते हैं तो उस टाइम क्या होता है, अच्छे तरीके से उसको मतलब कि फीडिंग करते हैं, मतलब जो राशन वगैरह है अच्छा खिलाते हैं। तो उससे क्या होता है कि जो पेट में जो काफ होता है वो फर्स्ट मतलब कि ग्रो करता है, ठीक है। कहने का मतलब है कि अपने जन्म से पहले ही अपने की जो केयर एंड मैनेजमेंट स्टार्ट कर देते हैं काफ का, ठीक है। Underfed animals will give weak and small calves, यानी कि अगर अंडर अंडर फेड एनिमल्स का मतलब है जिसको अपने राशन कम देंगे, फीडिंग कम देंगे, अंडर फेड का मतलब है, तो उसमें क्या होगा, जो फिर आपका जो काफ होगा न्यू बॉर्न वो वीक होगा और स्मॉल होगा, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। Management at the time of birth, at the time of birth यानी कि जब उस जो काफ है न्यू उसका जन्म हो तो उसी टाइम उसी टाइम अपने उसका कैसे मैनेजमेंट करते हैं, ठीक है। तो देखो आप, immediately after birth remove mucus from nose and mouth of calf. जब काव जब जन्म देती है, काव काव जो आपकी होती है काफ को, ठीक है, यानी कि न्यूबॉर्न जिसको बेबी बोलते हैं काफ को, तो उस टाइम क्या होता है कि उसके नाक और मुंह में क्या होता है, एक म्यूकस होता है जिसको अपने बलगम कहते हैं, तो उसको अपने रिमूव कर देना चाहिए, क्योंकि वो अगर टाइमली अपने रिमूव नहीं करते तो क्या होता है कि जो सांस लेने में जो होती है, जो न्यूबॉर्न काफ होता है उसको सांस लेने में दिक्कत आती है, तो उसको अपने को रिमूव कर देना चाहिए इमीडिएटली आफ्टर बर्थ, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, management at the time of birth की बात कर रहा हूँ मैं। Normally the cow licks the calf immediately after birth. This help dry off the calf and help in stimulating breathing and circulation. If calf is not breathing, provide artificial respiration by compression and relaxing the chest with hands. तो ये यही कहना चाह रही है कि अगर नॉर्मली तो क्या होता है कि जन्म के बाद में क्या होता है कि जो आपकी काव होती है यानी कि एडल्ट फीमेल होती है, वो काफ को लीक करती है, तो मतलब कि चाटती है उसको, तो उससे क्या होता है कि जो काफ होता है वो अपने आप क्लीन हो जाता है, जो बलगम वगैरह म्यूकस होता है वो अपने आप रिमूव हो जाती है, ठीक है। ब्रीथिंग में उसमें दिक्कत नहीं होती सांस लेने में काफ को। अगर ऐसा ना हो तो फिर क्या करें, अपने ब्रीथिंग प्रोवाइड कराते हैं आर्टिफिशियल, यानी कि उसकी जो छाती होती है उसमें उसको हाथ से अपने कंप्रेस करते हैं, इसे दबाते हैं, तो उससे क्या होता है कि रेस्पिरेशन जो होता है आर्टिफिशियल वो ईजिली उसको मिलता है काफ को, ठीक है। When the calf does not lick or in cold climate, rub and dry the calf with dry cloth और गनी बैग। अगर जो आपकी काव है, गाय है, लीक नहीं करती है, मतलब कि उसको चाटती नहीं है जस्ट जन्म के बाद में, उस टाइम क्या करते हैं अपने के रब करते हैं और काफ को ड्राई करते हैं, कोई ड्राई क्लॉथ या गनी बैग लेके उससे रब करते हैं, ठीक है। The navel cord should be tied about two to five centimetre away from the body and cut one centimetre below the ligature and apply tincture of iodine. तो इस चीज़ का ध्यान रखना। मैंने कहा था ना कि आप ये थ्योरी टाइप लेक्चर जरूर होगा, लेकिन इसके अंदर से ही ऐसे क्वेश्चन आएंगे जो एग्जाम में आते हैं। तो ये पूछ लिया जाता है कि जब जो नावल कॉर्ड है उसको अपने बाँध दे, बाँध दिया जाता है बॉडी से दो से पाँच सेंटीमीटर अवे, ठीक है, और एक सेंटीमीटर नीचे उसके कट लगाते हैं और आयोडीन का जो टिंचर है ना ये अप्लाई करते हैं, या फिर इसके अलावा एंटीबायोटिक्स है वो भी अपने अप्लाई कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि इन्फेक्शन होने के जो चांसेस होते हैं वो कम होते हैं। तो ये लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि ये एग्जाम में पूछ ली जाती है। फिर नेक्स्ट है कि remove the wet bedding from the pen and keep the stall very clean and dry in condition. Wet bedding का मतलब है कि जो आ, मतलब कि जो आपका पेन है, पेन का मतलब जो आपका न्यू बॉर्न बेबी जो calf होता है उसको अपने रखते हैं, उसके लिए अलग से बाड़ा होता है। तो उस, उसकी जो बेडिंग होती है, नीचे वाला जो घास फूस से जो फर्श पर अपने रखते हैं उसको बेडिंग मटेरियल बोलते हैं, ठीक है। तो वो वेट नहीं होना चाहिए, यानी गिल्ला होना चाहिए, वो ड्राई होना चाहिए, ठीक है। उस चीज़ का भी ध्यान रखना। The weight of the calf should be recorded, तो वेट जो होता है वजन calf का अपने रिकॉर्ड करते रहना चाहिए। Wash the cow udder and teats preferably with chlorine solution, तो ये भी ध्यान रखना है, जो काव के जो अडर होते हैं, थन होते हैं, टीट्स होते हैं जो, उनको क्लोरीन के सॉल्यूशन से अपने को धोना चाहिए, ठीक है, वॉश करना चाहिए, कोई इन्फेक्शन ना हो वगैरह, ठीक है, क्लीन मिल्क प्रोडक्शन के लिए। एंड उसके बाद में उसको ड्राई कर दिए कर देना चाहिए, ठीक है। The calf must receive the first milk which the give after calving and is called colostrum. Feed the calf enough to enough of colostrum between two to two point five litres daily for the first three days. तो ये सबको पता है कि कोलेस्ट्रम क्या होता है, यानी कि जन्म, ये भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो आप तो ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है क्वेश्चन, क्योंकि कोलेस्ट्रम क्या होता है? कोलेस्ट्रम होता है कि जब जब मतलब कि जन्म देने के बाद में न्यूबॉर्न जो आपका calf है उसके जन्म देने के बाद में जो फर्स्ट मिल्क होता है उसको कोलेस्ट्रम बोलते हैं, ठीक है। और वो जो आपका न्यूबॉर्न बेबी है उसको देना चाहिए लगभग दो से दो पॉइंट पाँच लीटर डेली देना चाहिए शुरू वाले जो तीन दिन होते हैं, ठीक है। यानी कि जैसे मान ले कि आपकी काव है, उसने calf को जन्म दे दिया, उसके बाद में जो उसका फर्स्ट मिल्क होता है ना उसको अपने बोलते हैं कोलेस्ट्रम, और वो जो कोलेस्ट्रम है वो आप न्यूबॉर्न जो calf है उसको डेली देना चाहिए, डेली के जन्म के तीन दिन तक डेली देना चाहिए, और उसकी मात्रा होती है two to two point five litre per daily, ठीक है। तो इस चीज़ का भी अपने को ध्यान रखना है। अब ये तो मैंने आपको मैनेजमेंट जो पीछे बताया ये तो at the time of birth, अब जन्म ले लिया, जन्म के टाइम अपने जो करना था कर दिया मैनेजमेंट, उसके बाद में छः महीने तक उसके उसको मतलब कि क्या क्या और मैनेजमेंट करेंगे वो भी अपने देख लेते हैं। Identify the calf by tattooing in the ear at birth, तो जन्म के टाइम कान में एक उसको आइडेंटिफाई करने के लिए, पहचानने के लिए टैटूइंग कर देते हैं, तो नॉर्मल है ये तो। Dehorn the calf within seven to ten days after birth with red hot iron और कास्टिक पोटा पोटास्टिक और इलेक्ट्रिकल मेथड। तो मेथड ये ये जो क्वेश्चन है आपका ये इंपॉर्टेंट है।
क्वेश्चन आ जाता है कि डी हॉर्निंग कब करते हैं, ठीक है, बहुत बार आता है कि डी हॉर्निंग कब करते हैं काफ में, तो सात से दस दिन बाद में, तो जन्म के सात से दस दिन डी हॉर्निंग यानी कि जो सींग होता है उसको अपने डिसबडिंग कर देते हैं, यानी कि हटा देते हैं, ठीक है, तो वो डिहॉर्निंग होती है। तो सात से दस दिन बाद डिहॉर्निंग करते हैं। Deworm the calf regularly to remove internal parasite using deworming drugs. तो इसका मतलब होता है कि जो इंटरनल पैरासाइट होता है उसको रिमूव करने के लिए डिवॉर्मिंग करते हैं, ठीक है। Fresh water should be given from two to three weeks onward. जब काफ आपका दो से तीन वीक का हो जाए उसके बाद में उसको अपने फ्रेश वाटर देना स्टार्ट करते हैं। House the calf in individual calf pens for three month afterward in groups. After six month male and female calf should be housed separately. तीन मंथ तक, शुरू वाले तीन मंथ तक उस काफ को अपने अलग रखते हैं, ठीक है, यानी कि अलग उसके लिए पेन होता है, बाड़ा होता है, उसके उसमें रखते हैं उसके लिए। और तीन मंथ के बाद में उसको ग्रुप में रखते हैं। और जब वो छः मंथ का हो जाता है तो उस टाइम मेल और फीमेल को अलग कर दिया जाता है, क्योंकि जन्म से लेकर छः मंथ तक ही वो काफ होता है। छः मंथ के बाद में उसमें जो मेल और फीमेल जो ऑर्गन्स होते हैं वो डेवलप होना स्टार्ट हो जाते हैं और छः मंथ से लेकर फर्स्ट काविंग तक अपने उसको हीफर बोलते हैं, ठीक है। तो छः मंथ के बाद में मेल और फीमेल दोनों को अपने अलग अलग सेपरेटली कर देना चाहिए। Take the body weight of the calf at weekly interval up to six month and at monthly interval after six month to know the growth rate. तो छः मंथ तक आपको वीकली उसका बॉडी वेट लेते रहना है और छः मंथ के बाद में आपको क्या करना है, मंथली इंटरवल के अंदर बॉडी वेट लेते रहना है। इससे क्या होता है, उसकी जो ग्रोथ रेट होती है वो आपको पता चलती रहे। Mortality in calves is more in first month due to pneumonia, diarrhoea, जिसको काफ्स भी बोल देते हैं, एंड वॉर्म्स, ठीक है। Mineral block should be provided. तो क्या होता है कि जो मोर्टेलिटी यानी कि जो मृत्यु मृत्यु की दर होती है, जो ठीक है मृत्यु दर होती है वो काफ के अंदर शुरू जो पहला मंथ होता है जन्म के उसमें ज़्यादा होती है, क्योंकि उसमें क्या होता है कि निमोनिया वगैरह डायरिया वगैरह हो जाता है, ठीक है, तो वो ध्यान रखना थोड़ा। तो mineral block should be provided. तो अपने जो मिनरल ब्लॉक अपने प्रोवाइड कराते हैं वो इसलिए क्योंकि जो मिनरल की डेफिशिएंसी है वो ना हो, ठीक है। House the calf under warm and clean condition to avoid sickness. तो जो हाउसिंग होती है उसकी वार्म एंड क्लीन कंडीशन में होनी चाहिए। Male calf should be castrated at eight to nine weeks of age. तो ये भी आपका एक क्वेश्चन बन गया कि काफ के अंदर कास्ट कास्ट्रेशन कब करते हैं, यानी कि कास्ट्रेशन का मतलब होता है कि जो मेल पार्ट होता है, मेल ऑर्गन होता है, उसको हटा दिया जाता है। तो ये लगभग आठ से नौ वीक की जब एज का हो जाता है आपका मेल काफ, उस उस टाइम अपने कास्ट्रेशन कर दिए जाते हैं। तो ये आपका एक क्वेश्चन हो गया, ठीक है। Keep the body clean and dry to avoid fungal infection. Proper light ventilation should be maintained, ये नॉर्मल है। When the calf from the mother after birth and fee feed Feed through pail feeding system, adequate bedding material should be provided. तो ये भी एक आपका एक क्वेश्चन बन गया कि एक तो क्या होता है कि जब न्यूबॉर्न जो आपका calf होता है वो जन्म लेता है तो उसको एक तो मतलब कि जो दूध उसको पिलाया जाता है तो वो डायरेक्ट मदर से पिलाया जाता है। एक ऐसा होता है कि उसके जन्म से जस्ट बाद में उसको मदर से अलग कर दिया जाता है, यानी उसको अपने वीनिंग प्रोसेस बोलते हैं, ठीक है। मदर से अलग कर दिया जाता है और उसको जब अपने दूध वगैरह पिलाते हैं वो उसको पेल फीडिंग सिस्टम बोलते हैं, उसके थ्रू पिलाते हैं, यानी कि उसको म, जो मदर होती है उसके डायरेक्ट उस मतलब कि जो उसके अडर होते हैं वहाँ से नहीं दूध पिला के अलग से उसको दूध पिलाया जाता है, तो उसको पेल फीडिंग सिस्टम बोलते हैं। तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, विनिंग क्या होती है, पेल फीडिंग सिस्टम क्या होती है, ठीक है। विनिंग मैंने वैसे आपको पढ़ा रखा है। अब अपने calf की तो होगी मैनेजमेंट, यानी कि बर्थ से लेके उसके सिक्स मंथ तक उसका अपने कैसे केयर करेंगे, मैनेजमेंट करेंगे, वो मैंने बता दिया। अब सिक्स मंथ से लेके जो फर्स्ट काविंग होती है तो वहाँ तक उसको heifer बोलते हैं, ठीक है। फर्स्ट काविंग से पहले तक उसको heifer बोलते हैं, जिसको अपने बछड़ी या बछड़ा बोलते हैं, ठीक है। तो उस टाइम अपने कैसे मैनेजमेंट करेंगे, तो better care and management of heifer will give high quality replacement stock to the dairy farm. The following care and management practice are recommended for heifer. तो अगर अपने बेटर केयर एंड मैनेजमेंट करेंगे heifer का, तो उससे क्या होता है, हाई क्वालिटी का रिप्लेसमेंट मिलता है आपको डेयरी फार्म को, ठीक है। Heifer should be fed balance ration for proper growth. Balance ration का मतलब जो भी हर टाइप का जो कंसनट्रेट हो गया, रफेज हो गया, वो आपको उसकी प्रॉपर ग्रोथ के लिए आपको heifer को प्रोवाइड करवाना चाहिए। During the early stage relatively more protein is needed than energy. तो शुरू वाली जो स्टेज होती है heifer की, उस टाइम प्रोटीन ज़्यादा चाहिए होता है एनर्जी के बजाय। The growth rate depend upon feeding, ठीक है। The heifer should be provided with clean and comfortable housing. तो हाउसिंग जो होती है अच्छी होनी चाहिए, क्लीन एंड कंफर्टेबल होनी चाहिए, ठीक है। A loose housing system with shelter open to one side is sufficient. कहने का मतलब जो लूज हाउसिंग सिस्टम है, मैंने आपको एनिमल हाउसिंग पढ़ा रखी है, लूज हाउसिंग क्या होता है, ओपन क्लोज वगैरह जो भी है, तो लूज हाउसिंग सिस्टम होना चाहिए। उससे क्या होता है कि जो आपकी heifer होती है वो कंफर्टेबल फील करती है, ठीक है। The body weight of a heifer is important than the age at breeding. Breeding के टाइम में एज की बजाय उसका जो बॉडी वेट होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये लाइन आपको याद रखनी है, इंपॉर्टेंट है। Heifer should be fed to grow at faster rate so that they attain mature body weight at earlier age, ठीक है। Maintain good health of heifer for proper growth. The health is maintained by clean housing, fresh water and balanced feeding. तो हेल्थ मेंटेन करना है, फ्रेश वाटर देना है, बैलेंस फीडिंग देनी है, अच्छा हाउस होना चाहिए। तो ये heifer के लिए सारे मैनेजमेंट है। Take necessary preventive step against common disease वगैरह है, वैक्सीनेशन वगैरह है, ये सब। Heifer with poor growth should be remove from the herd. अगर पुअर ग्रोथ की heifer है उसको अपने हर्ड जो होता है, ग्रुप जो होता है एनिमल्स का, उससे रिमूव कर दो। The first time calving is more difficult in heifer, so take extra care during calving. तो फर्स्ट टाइम heifer काविंग होती है उस टाइम डिफिकल्टी होती है, उस टाइम भी एक्स्ट्रा ध्यान रखना। आप आप वेटरनरी की हेल्प भी ले सकते हो इस टाइम, ठीक है। Keep the pregnant heifer in a calf calving pen few days before calving. तो काविंग से कुछ दिन बाद में जो pregnant heifer है उसको अलग से जो काविंग पेन होता है उसमें अलग से उसको रखा जाता है। फिर two to three K G concentrate daily with seasonal green fodder, ठीक है। तो ये सब heifer का management है। तो उसके बाद में आपकी heifer के बाद में क्या होता है कि छः month से लेके फर्स्ट काविंग तक वो आपकी heifer होती है। और फर्स्ट काविंग के बाद उसके बाद में अपने पढ़ेंगे pregnant जो एनिमल होता है उसकी या जो ड्राई एनिमल्स होता है उसका कैसे अपने care and management करेंगे, ठीक है। The good and good care and managemental practices given to pregnant animal will give good calf and also high milk yield during the successive lactation. तो अगर care and management अच्छा करेंगे तो उससे क्या होता है कि जो pregnant एनिमल है एक तो अच्छा calf को जन्म देगी, उसके अलावा मिल्क प्रोडक्शन भी उसका हाई होगा, ठीक है। Provide 1.5 kg extra concentrate mixture for pregnant animal, feed good quality of green leguminous fodder. तो जो आपकी pregnant एनिमल है उसको 1.5 kg एक्स्ट्रा कंसंट्रेट देते हैं। एक्स्ट्रा कंसंट्रेट इसलिए देते हैं क्योंकि जब अपने pregnant जो एनिमल होते हैं उस टाइम अपने को जो उसके पेट में जो पल रहा बच्चा होता है, जो calf होता है, जो फीटस होता है जिसको भ्रूण बोलते हैं, तो उसके लिए भी आपको फीड अलग से देना होता है, ठीक है। तो 1.5 kg जो एक्स्ट्रा कंसंट्रेट देते हैं तो उसके लिए जाता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, ठीक है। Pregnant animal should be provided with extra ration to meet the requirement of fetus growing fetus as well as as well as store energy for future lactation. तो मैंने अभी आपको बताया कि pregnant एनिमल को अपने एक्स्ट्रा राशन इसलिए देते हैं कि जो फीटस होता है, फास्ट ग्रोइंग फीटस यानी कि जो भ्रूण होता है उसके पेट में, उसकी रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए अपने 1.5 kg एक्स्ट्रा कंसंट्रेट देते हैं pregnant एनिमल को। Provide fresh and clean drinking water, ये तो सब में नॉर्मल है। Protection from thermal stress. Do not allow them to mix with other animals that have aborted और that that are suffering from a carriage of disease like brucellosis. Brucellosis disease का आपने नाम सुना होगा, इसमें क्या होता है, अबॉर्शन हो जाता है बार बार, है ना। तो जो अबॉर्टेड जो एनिमल्स हो, जिनका अबॉर्शन हो चुका हो, या ब्रुसेलोसिस से संक्रमित जो एनिमल्स हो, उससे अलग रखना चाहिए एनिमल्स को, pregnant को, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना। Allow moderate exercise which help in calving normally. तो थोड़ी बहुत एक्सरसाइज कराते हैं, जैसे लूज हाउसिंग सिस्टम में रखना चाहिए अपने को, स्पेस ज़्यादा होना चाहिए pregnant एनिमल्स जो होता है उसके लिए। तो उससे क्या होता है कि एक्सरसाइज होती रहती है और जो काविंग होती है वो नॉर्मली होती है, उसमें दिक्कत नहीं आती। Do not allow them to fight with other animals and take care they are not chased by dogs and other animal. कहने का मतलब है कि जो एनिमल्स आपस में pregnant हो उस टाइम फाइट ना करे किसी दूसरे एनिमल से, या फिर उसके पीछे जो कुत्ते वगैरह है अदर एनिमल्स है उनकी चेजड यानी कि वो उसके पीछे ना पड़े, उससे भी ध्यान रखना है। Avoid slippery condition which causes to animal to fall receive fracture dislocation.
स्लिपरी कंडीशन यानी कि जो आपका नीचा नीचे जो फर्श होता है वो ऐसे मतलब कि स्लिपरी नहीं होना चाहिए, तिसलने वाला नहीं होना चाहिए। उससे क्या होता है कि अगर एनिमल गिर जाए तो उस टाइम क्या होता है कि जो फ्रैक्चर हो जाता है। उसके अलावा डिसलोकेशन है, यानी कि जो आपका फीटस होता है, जो उसके काव के पेट में जो भ्रूण होता है वो डिसलोकेशन यानी दूसरी लोकेशन में भी चला जाता है अगर उसमें गिर जाए एनिमल, है ना। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना। Separate the pregnant animal पंद्रह days before calving into the calving pen, these pens are thoroughly clean. तो पंद्रह दिन पहले आपको अलग से रखना चाहिए pregnant एनिमल्स को, ठीक है, काविंग पेन के अंदर। Adequate fresh bedding material should be provided in the pregnant animal. जो बेडिंग मटेरियल वो अच्छा होना चाहिए। Feed one K G extra concentrate during last two month of gestation. तो जो आपके लास्ट वाले दो मंथ रहते हैं, ठीक है, उस टाइम क्या होता है, एक के जी और एक्स्ट्रा कंसनट्रेट आपको दे देना चाहिए, ठीक है। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। Provide concentrate feed three point five K G per day. तो three point five K G per day concentrate आपको देना है और 25 से 35 के जी ग्रीन फोडर देना है पर डे और 5 के जी पेडी का स्ट्रॉ देना है। तो ये सब pregnant एनिमल्स है, उसके लिए राशन है। तो मिनिमम 45 से 60 दिन आपको ड्राई पीरियड मैंने आपको बता दिए पहले ही। अवॉइड लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल से बचना चाहिए, प्रोटेक्ट होना चाहिए जो एक्सट्रीम ऑफ क्लाइमेट, यानी कि ज़्यादा कोल्ड ना हो, ज़्यादा हीट ना हो, उससे उससे भी बचाना चाहिए। सिम्टम ऑफ डिलीवरी में भी ऑब्जर्व्ड, तो जो डिलीवरी के सिम्टम है उसको ऑब्जर्व करते रहना चाहिए, जैसे swelling of external genitalia, swelling of udder. If there is any difficulty provide veterinary help. तो आपको कुछ प्रॉब्लम लगे सिम्टम देख के तो आपको वेटरनरी हेल्प लेनी चाहिए। Placenta will normally leave the cow within two to four hours after calving. तो ये अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि काव से प्लेसेंटा कितने टाइम बाद रिमूव हो जाता है, तो दो से चार घंटे के बाद में उसको रिमूव हो जाता है। In case of retained placenta take the help of veterinary. अगर आपको लग रहा है कि <clears throat> जो प्लेसेंटा है टाइम ले रहा है तो उस टाइम आपको पशु चिकित्सक की हेल्प लेनी चाहिए। अब क्या होगा, जो पार्चुरेशन है, प्रेगनेंसी है, उसके क्या साइन होंगे आपको, मतलब कि क्या कैसे पता चलेगा कि ये जो आपकी काव है ये मतलब कि pregnant है, ठीक है। तो cow will leave the herd and seek isolation. क्या करेगी, जो गाय हैं वो ग्रुप को छोड़ के अलग से खड़ा रहना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है, ये भी एक साइन है। उसके अलावा loss of appetite and distress, appetite यानी कि जो भूख लगना कम हो जाएगी उस काव को। Distension of teat and udder, considerable milk appear in the udder and there may be dripping of milk. तो जो अडर होते हैं, जो थन होते हैं, वो बड़े हो जाएंगे साइज में और उससे थोड़ा थोड़ा मिल्क भी निकलना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। The animal will be restless and will be will pace about often trying to kick और स्क्रैच द फ्लैंक रीजन. तो अडर के पास का जो फ्लैंक रीजन होता है उसको किक करने लग जाएगी, स्क्रैच करने लग जाएगी और मतलब कि जो जो बिहेवियर है वो उसमें चंचलता आ जाएगी, रेस्टलेस हो जाएगी, है ना। तो ये सब साइन है पार्चुरेशन के।
अब अपनी जो milch animals है उसका कैसे मैनेजमेंट करेंगे, ठीक है, तो वो भी अपने देख लेते हैं। To get high milk from the milch animal should be properly fed and necessary care and manage, managemental practice should be followed. अगर आपको हाई मिल्क प्रोडक्शन करना है milch एनिमल से, तो जो भी केयर एंड मैनेजमेंट है नेसेसरी वो आपको अच्छे से ध्यान में रखनी है। जैसे provide well balanced ration with green and dry fodder according to requirement. Animal के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग उसको ड्राई फॉडर भी देना चाहिए, ग्रीन फॉडर भी देना चाहिए, दोनों बैलेंस में, ठीक है। और वन के जी एक्स्ट्रा कंसनट्रेट देना चाहिए उसको every two to two point five litre of milk with salt and mineral. कहने का मतलब साल्ट भी देना चाहिए फीड के साथ, उसको मिनरल डेफिशिएंसी ना हो इसलिए जो मिनरल ब्लॉक है वो भी देना चाहिए, और वन के जी एक्स्ट्रा कंसनट्रेट देना चाहिए two to two point five litre of milk के लिए, ठीक है। Never frighten or excite the animals, always treat them gently and with kindness. कहने का मतलब है कि एनिमल्स जो उसको मतलब फ्राइटन का मतलब उसको डराना नहीं चाहिए, यानी कि आसपास कोई आवाज़ नहीं करना चाहिए, और जब मिल्किंग करते हैं उस टाइम तो बिल्कुल ही नहीं करनी चाहिए, उसको जेंटली और काइंडली ट्रीट करना चाहिए। To get maximum profit maintain breeding, calving and production record. तो ये जो रिकॉर्ड होता है ना, ये रखना बहुत ज़रूरी होता है उसका, ब्रीडिंग का, काविंग का, प्रोडक्शन का, ठीक है। अगर मैक्सिमम प्रोडक्शन लें तो ये जो डेयरी वाले जो करते हैं तो उनके पास, सबके पास ये रिकॉर्ड होता है एनिमल्स का। Keep up regularity of feeding, concentrate mixture is fed before or during milking, when as roughage after milking, this practice will avoid dust in the shed. तो ये ये कहना चाह रहा है कि जो कंसंट्रेट होता है, आप जब मिल्क मिल्किंग कर रहे हो तो उस टाइम आप कंसंट्रेट कर सकते हो, मिल्किंग के टाइम भी दे सकते हो, मिल्किंग के पहले बाद कभी दे सकते हो। लेकिन जो रफेज होता है, रफेज कंसंट्रेट क्या होता है ये मैंने पढ़ा रखा है आपको, पीछे वाले आप लेक्चर देख सकते हो, ठीक है। तो रफेज जो होता है वो आप मिल्किंग के बाद में देखो, क्या होता है कि जो शेड में डस्टिंग होती है तो उससे बचने के लिए अपने रफेज को बाद में देते हैं, ठीक है। Fresh and clean water should be provided round the clock, तो ये तो सबको है, नॉर्मल है। Milking the animal at regular interval, milking thrice, यानी कि दो की बजाय आपको तीन बार मिल्किंग करना चाहिए। इससे क्या होता है, दस से पंद्रह परसेंट आपका मिल्क है वो बच जाता है, ठीक है। Rapid continuous and full hand milking should be practised and it completed within five to seven minutes. तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्वेश्चन आता है कि सबसे बेस्ट मेथड कौन सा है मिल्किंग का, तो आप टिक करोगे फुल हैंड मिल्किंग। तो आपको पता है कि तीन मेथड होते हैं, एक तो नकलिंग होता है जो दोनों उंगलियों से निकालते हैं, एक थंब वाला होता है अंगूठे को करके निकालते हैं, फुल हैंड होता है जो पूरे हाथ से दूध निकालते हैं। तो ये जो मेथड है ना फुल हैंड मेथड, ये सबसे बेस्ट माना गया है। तो मिल्किंग के मेथड भी मैं आपको बताऊंगा एक एक करके, ठीक है। तो फुल हैंड मेथड है ये अच्छा माना जाता है। और, और क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि मिल्किंग में कितना टाइम लगता है, तो पाँच से सात मिनट के अंदर मिल्किंग कंप्लीट हो जाती है, ठीक है। तो ये अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ दो क्वेश्चन बन गए एक लाइन से। Loose housing with shelter during hot part of the day should be provided, the animal will get maximum exercise in loose housing system. तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो लूज हाउसिंग सिस्टम में एक्सरसाइज होती है एनिमल्स की ज़्यादा होती है।
Grooming of the cow and washing of the buffaloes before milking help in clean milk production. Daily brushing will remove loose hair and dirt from the body coat. अगर गायें हैं उसकी ग्रूमिंग करो, अगर भैंस है तो उसकी वॉशिंग करो, यानी कि उसको वॉशिंग का मतलब उसको नहलाओ, ठीक है, पानी से मिल्किंग से पहले। इससे क्या होता है, क्लीन मिल्क प्रोडक्शन होता है। और डेली ब्रशिंग करते रहो, जिससे क्या लूज हेयर होते हैं वो हट जाते हैं और जो डर्ट होते हैं बॉडी कोट से वो भी कचरा वगैरह वो भी हट जाता है। वालोविंग ऑफ बुफेलोज और water spraying on their body will keep the buffalo comfortable specially in summer. तो वालोविंग का मतलब होता है बुफेलो को आपने देखा होगा कि बुफेलो जो होती है, जो नदियाँ होती है उसमें, या फिर जो आपके गांव में जो पॉन्ड वगैरह होता है उसमें मतलब कि लेट जाती है, उसको वालोविंग बोलते हैं ना। या फिर उस पर वाटर स्प्रे कर सकते हो आप, उससे क्या होता है कि बुफेलो कंफर्टेबल फील करती है स्पेशली गर्मियों में। Common ailment should be properly detected and treated. Check the milch animal from mastitis. ये नाम आपने सुना होगा, मास्टिटिस थनैला रोग होता है। तो ये भी मिल्च एनिमल्स के लिए बहुत ज़रूरी है कि मिल्च एनिमल्स जो होता है उसके लिए मास्टिटिस के रोग नहीं होना चाहिए। अगर एक भी थन खराब हो गया तो आपका जो मिल्क प्रोडक्शन है उसमें कमी आ जाएगी, तो ये भी चेक करते रहना चाहिए। Common vices should be properly detected and care should be taken. Example kicking, licking and suckling. क्या होती है कॉमन वाइसेस? कॉमन वाइसेस बोलते हैं अपने जो गंदी आदतें होती है, बैड जो आदतें होती है, बैड हैबिट होती है आपके पशु में, एनिमल में, उसको बोलते हैं। जैसे किकिंग, लात मारना, लीकिंग एंड सकलिंग यानी खुद का ही जो आपके अडर होता है खुद का ही दूध मतलब पी लेना। कुछ ऐसी गायों में कॉमन वाइस है ना कि बैड हैबिट होती है, तो उसका भी ध्यान रखना है। वैक्सीनेट करना करना अपना against important disease and deworming done at regular. Deworming करनी है, इंटरनल पैरासाइट वगैरह है उससे बचने के लिए, और वैक्सीनेट करते रहना है काऊ को, जो भी इंपॉर्टेंट डिजीज है वो भी उसके लिए, ठीक है। तो ये वैक्सीनेशन का टॉपिक भी अपने पढ़ने वाले हैं। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही था। वैसे अगर देखें तो ये मतलब एक थ्योरेटिकल भी है और उस, उस थ्योरी के अंदर भी जो क्वेश्चन है वो भी पूछे जाते हैं। तो ये आप चाहे थ्योरी पढ़ रहे हो चाहे आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, तो दोनों के लिए आपके लिए ये अच्छा जो आपका लेक्चर है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।